Namaskar Doston, salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड सोमी अली ने अब बाकायदा lawrence bisnoi के लिए एक मैसेज जारी कर दिया है। डायरेक्ट मैसेज lawrence bisnoi को उन्होंने लिखा है और इस मैसेज में वो लॉरेंस को भैया कहकर संबोधित कर रही हैं। दरअसल दोस्तों हुआ क्या है, अभी कुछ दिन पहले ही 12 अक्टूबर को बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दी गई, उन पर कई गोलियां दागी गईं। इस पूरी हत्या की जो है जो जिम्मेदारी थी वो lawrence bisnoi ग्रुप ने ले ली और salman khan के बाबा सिद्दीकी बेहद करीबी हुआ करते थे। salman khan इस बात से बेहद दुखी थे। जब वे उनके अंतिम संस्कार में गए थे तब भी सबने देखा कि salman khan की आंखों में आंसू साफ दिखाई दे रहे थे। ये दिखाई दे रहा था कि उनके करीबी, उनके इतने ख़ास दोस्त की जिस तरीके से हत्या हुई है उससे वो बेहद दुखी हैं। सलमान की सिक्योरिटी इसके बाद बढ़ा दी गई थी क्योंकि lawrence bisnoi लगातार कई बार salman khan को भी धमकियां दे चुके थे। अब salman khan की सिक्योरिटी बढ़ने के बाद उनके पूरे घर के बाहर सुरक्षाकर्मी तैनात थे, पुलिस तैनात थी, उनके पूरी गैलेक्सी अपार्टमेंट पर सीसीटीवी कैमराज लगा दिए गए थे कि किसी भी तरीके की कोई घटना अगर होती है या आ, आ, कुछ ऐसा संदिग्ध लगता है तो उस पर नज़र रखा जा सके। और salman khan के जितने शूट्स थे उसको भी काफ़ी सेफ कर दिया गया था। वाई प्लस सिक्योरिटी salman khan को दी गई थी और काफ़ी बढ़ा दी गई थी। ऐसे में दोस्तों salman khan पर कहीं ना कहीं अब जान का खतरा मंडरा रहा था। लोगों का कहना था, ये भी कहा जा रहा था कि जो salman khan के जितने करीबी हैं उनको ही lawrence bisnoi का ये जो गैंग है ये निशाना बना रहा है। अब दोस्तों इस पूरे मामले पर उनकी जो एक्स गर्लफ्रेंड थी सोमी अली, सोमी अली salman khan की एक्स गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं और करीब बताया जाता आठ साल उन्होंने salman khan को डेट किया। उन दोनों के बीच में काफ़ी अच्छा रिश्ता था और अभी भी सोमी अली salman khan के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती हैं। शायद इसी वजह से सोमी अली ने एक पूरा मैसेज जारी किया है और वो ये लेटर लिखकर lawrence bisnoi से मांग कर रही हैं, उनसे कह रही हैं कि मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, आपसे वीडियो कॉल करना चाहती हूँ। वो ये भी कहना चाहती हैं कि अगर lawrence bisnoi का ग्रुप है किसी को भी निशाना बना रहा है, salman khan को निशाना बना रहा है, तो वो ऐसा ना करे, वो बात करके इसके बारे में कोई ना कोई सोल्यूशन निकालने की कोशिश करना चाहती हैं। lawrence bisnoi को वो भैया कह रही हैं ताकि lawrence bisnoi थोड़ा सा थोड़ा सा इस बारे में सोच सकें। अब उन्होंने क्या मैसेज लिखा है पहले आप वो देखिए। सोमी अली लिखती हैं कि this is a direct message to Lawrence Bishnoi. नमस्ते लॉरेंस भाई, सुना भी है और देखा भी है कि आप जेल से भी जूम कॉल कर सकते हो, तो मुझे आपसे कुछ बातें करनी है, कृपया करके मुझे बताएं कि ये कैसे हो सकता है। अब ये यहाँ पर lawrence bisnoi से ये कह रही हैं कि भाई आपसे मैं वीडियो कॉल, एक जूम कॉल करना चाहती हूँ ताकि आपसे कुछ बातें करनी है वो मैं आपको जूम कॉल के जरिए बता सकूं। अब lawrence bisnoi की पहले भी कई बार ऐसी वीडियोस आ चुकी हैं जब वो जेल से जूम कॉल के जरिए कई बड़े-बड़े चैनल्स को इंटरव्यू तक दे चुके हैं। अभी वो lawrence bishnoi साबरमती जेल में बंद हैं और पहले भी साबरमती जेल से ही उन्होंने कई इंटरव्यूज दिए हैं। इसीलिए कहीं ना कहीं सोमी अली भी यही डिमांड कर रही हैं कि आपने जिस तरीके से पहले जूम के ज़रिए वीडियो कॉल्स की हैं, वैसे ही मैं चाहती हूँ कि आप मेरे से भी एक वीडियो कॉल करें क्योंकि मैं आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ। आगे ये लिखती हैं कि हमारी पूरी दुनिया में सबसे पसंद की जगह राजस्थान है, हम आपके मंदिर आना चाहते हैं पूजा के लिए, पर पहले आपसे जूम कॉल हो जाए और कुछ बातें तय हो जाएं पूजा के बाद, फिर यकीन मानिए कि ये आपके फ़ायदे की ही बातें हैं। अपना मोबाइल नंबर दे दीजिए, एहसान होगा आपका, शुक्रिया। अब दोस्तों lawrence bishnoi क्योंकि राजस्थान के रहने वाले हैं और जो lawrence bishnoi की salman khan से दुश्मनी है वो भी इसीलिए कही जाती है क्योंकि salman khan ने जो काले हिरण ब्लैक बक का शिकार किया था, उन पर जो आरोप लगे थे, उसी के बाद बिश्नोई समाज में लगातार salman khan को लेकर के वो नाराज़गी नजर आई थी। और फिर lawrence bishnoi ने जो है salman khan को कई बार धमकियां दी, उनके गैंग के जरिए कई धमकियां दी गई और ये कहा गया कि salman khan को काले हिरण का शिकार नहीं करना चाहिए था और अब उनको माफ़ी मांगनी चाहिए पूरे बिश्नोई समाज से। ये कहा जाता है दोस्तों कि बिश्नोई समाज काले हिरण की देवता की तरह पूजा करता है, काफ़ी मान होता है और इसीलिए बिश्नोई समाज salman khan से नाराज़ है क्योंकि उन्होंने काले हिरण की हत्या कर दी थी। अब दोस्तों इस पूरे मसले के बाद से, इस पूरे मामले के बाद से लगातार कई ऐसी घटनाएं हुई जिसका lawrence bishnoi ने जिम्मेदारी ली, उनके ग्रुप ने जिम्मेदारी ली। सिद्धू मूसेवाला हत्या की जिम्मेदारी भी lawrence bishnoi ग्रुप ने ली थी। उसके बाद मुनव्वर फारूकी हैं कॉमेडियन, उनके ऊपर भी कई तरीके की धमकियां मिली। फिर salman khan को तो लगातार धमकियां मिलती हुई आई रही थी और फिर जब बाबा सिद्दीकी की हत्या हुई तो ये मामला और ज़्यादा गंभीर हो गया। ऐसे में अब जो है salman khan की सिक्योरिटी एक तरफ बढ़ी हुई है, दूसरी तरफ सोमी अली के इस आ, मैसेज को देखने के बाद लोगों का कहना है कि कहीं ना कहीं सोमी अली अपनी तरीके से, अपनी तरफ से जो कोशिश कर सकती हैं, जो बात कर सकती हैं, वो करने की कोशिश कर रही हैं। इससे पहले राखी सावंत का भी एक वीडियो आया था जिसमें वो हाथ जोड़ के lawrence bishnoi ग्रुप से माफ़ी मांगती हुई नजर आई थी, आ, कह रही थी कि भाई जो गलती हुई उसके लिए सलमान भाई की तरफ से मैं माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन कृपया करके आप इस तरीके की हत्याएं ना करिए, आपसे जो भी गलती हुई, जो भी हो गया उसके लिए माफ़ कर दिया जाए। लेकिन उसके बावजूद ये घटना हुई और ऐसे में अब सबसे बड़ा खतरा जो है वो salman khan के ग्रुप पर बना हुआ है। सोमी अली ने जब ये मैसेज डाला, कई लोगों ने उनके ऊपर ट्वीट किया। इसके बाद एक शख्स ने उनके अकाउंट पर ये ट्वीट भी किया कि यू आर टू गुड, यानी कि आप जो कर रही हैं, आप जिस तरीके से आ, मसले को सुलझाने की कोशिश कर रही हैं वो बहुत अच्छी बात है। इस पर सोमी अली रिप्लाई करते हुए लिखती हैं कि hey isn't it worth a life so why not, यानी कि अगर एक जान बचाने के लिए ये कर रहे हैं तो इसमें बुराई भी क्या है, एक जान बचाने के लिए हम इतना तो कर ही सकते हैं। तो इस तरीके का ये ट्वीट सोमी अली की तरफ से आया है। फिलहाल अब देखना होगा कि lawrence bishnoi ग्रुप इस मामले पर क्या बोलता है। नमस्कार।
क्या पुलिस प्रशासन आपकी नहीं सुन रहा? गुंडे माफियाओं से भी हैं परेशान। अगर समस्या है तो बताइए, सिस्टम की प्रताड़ना को गुप्त रोग मत बनाइए। जनता का मुकदमा विद pragya mishra। अपनी समस्या हमें ईमेल करें या व्हाट्सएप पर भेजें। समस्या की गंभीरता के आधार पर आपको ulta chasma uc के स्टूडियो बुलाया जाएगा। ulta chasma uc जनता की भलाई के लिए pragya mishra जी द्वारा स्थापित एक चैनल है। हमारे पास संसाधन सीमित हैं, लेकिन समाज की भलाई का जज्बा असीमित है। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा आर्थिक सपोर्ट करें और स्क्रीनशॉट जरूर भेजें, जिससे हम आपका आभार व्यक्त कर सकें और असल में उस आम जनता का मुकदमा लड़ सकें जिसकी कोई नहीं सुनता।